हे माँ, ये किस अपराध का मुझे फल इसी दिन से ये karwa Chauth मनाई जाती है और व्रत रखा जाता है।
हेलो एंड नमस्ते everyone, welcome back to my channel Beena Bisht. I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ कि मैंने किस तरीके से karwa Chauth सेलिब्रेट किया और कैसे पूजा की। साथ में आप लोग के साथ शेयर करूँगी कि मैंने अपने लिविंग रूम को किस तरीके से डेकोरेट किया karwa Chauth के लिए और साथ में डिनर में क्या-क्या आज रेसिपीज़ मैंने बनाई। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो karwa Chauth के लिए मुझे अपने लिविंग रूम को डेकोरेट करना था। तो पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि मेरा लिविंग रूम कुछ इस तरीके का था जब मैंने इसको डेकोरेट नहीं किया हुआ था। ऐसे karwa Chauth का दिन कब निकल जाता है पता ही नहीं चलता है। तो दिन में मेरे पास काफ़ी टाइम था, तो मैंने सोचा क्यों ना अपने लिविंग रूम को डेकोरेट किया जाए। वैसे भी अब फेस्टिवल्स आना शुरू हो ही गए हैं और सबसे मेन जो फेस्टिवल है उस जिसका सबको इंतज़ार है वो है दिवाली। तो धीरे धीरे करके मैं अपने घर को डेकोरेट करते जा रही हूँ दिवाली तक के लिए। तो सबसे पहले इस वॉल पे जितने भी ये चीज़ें मैंने हैंग की हुई थी उन सबको निकाल दिया और उनकी जगह मैंने चेंज कर दी थी। तो जो सामने कुछ मैंने DIYs बनाए थे उनको चेंज कर दिया था, उसको टीवी के ऊपर लगा दिया था और यहाँ पे सेवन हॉर्स वाली पिक्चर थी वो फ्रंट में लगा दी थी। तो ऐसे करके मैंने चेंजेस कर दिए थे और कुछ फ़ोटोज़ वगैरह थी उनको भी मैंने उनके प्लेस से चेंज कर दिया था। तो इस तरीके से यहाँ पे फिर मैंने लाइट्स लगा दी थी। तो सामने वाली वॉल को मैंने पूरा खाली कर दिया था, जितनी भी इसमें फ्रेम्स वगैरह लगी हुई थी। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे लाइट लगा ली थी। बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि कोई से भी फेस्टिवल्स हो उसमें तो लाइट्स बहुत ही अच्छी लगती है। इन माला से और लाइट से बिल्कुल फेस्टिवल वाली फील आने लग जाती है। तो इस तरीके से मैंने सामने वाली वॉल को डेकोरेट किया। अब यहाँ पे मैंने कुछ और DIYs हैंग किए हुए हैं, ये मैंने आप लोग के साथ शेयर किया हुआ था इससे पहले वाली वीडियो में। तो यहाँ पे मैं शाम की पूजा के लिए भी रेडी हो गई थी। उसके बाद थोड़ी बहुत और decoration करनी थी, वो सब मैंने यहाँ पे बहुत प्यारे से वॉल डेकोर को हैंग कर दिया था। उसके बाद सोफे कवर भी अच्छे से मैंने साफ़ करके फिर दोबारा से इनको लगा दिया था, क्योंकि दिन भर बच्चे यहीं पे बैठे रहते हैं, कुछ ना कुछ गिराते रहते हैं। उसके बाद कुशन्स रख के यहाँ पे इसको अपने लिविंग रूम को कुछ इस तरीके से मैंने डेकोरेट कर दिया था। बस छोटा सा चेंज किया हुआ है, ज़्यादा मैंने कोई ज़्यादा चेंज नहीं किया हुआ है। बस इसको मेरे को आज karwa Chauth के लिए रेडी करना था अपने इस लिविंग रूम को। तो इस तरीके से मैंने अपने लिविंग रूम को डेकोरेट किया है। तो अब आपको मैं इसका फाइनल लुक दिखा देती हूँ। तो कुछ इस तरीके का है मेरा लिविंग रूम। बाहर भी मैंने आउटडोर एरिया में भी लाइट्स वगैरह लगा दी थी।
इस तरीके से छोटा सा makeover किया मैंने अपने लिविंग रूम का। आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएगा कि आपको कैसा लगा मेरा लिविंग रूम का decoration. और यहाँ पे मैंने जो इवनिंग की पूजा रहती है उसमें मस्टर्ड कलर का सूट पहना हुआ था, तो जब मैं पूजा करके आ गई थी उसके बाद मैंने ये वीडियो शूट किया हुआ था। और तीन बजे हमने पूजा शुरू कर दी थी। karwa Chauth की जो कथा होती है, हमारी एक फ्रेंड है उन्हीं के घर पे सारी लेडीज़ चले गई थी, तो वहीं जो karwa Chauth की कहानी होती है वो सुनी और गणेश जी की और कुछ आरती की।
होकर गिर पड़ी। तब सब भाई ये देखकर रोने लगे और जल से मुंह धुलाकर एक भाई वट के वृक्ष पर चढ़कर छलनी में दीपक दिखाकर बहन से बोले कि चंद्रमा निकल आया। उस अग्नि रूप को चंद्रमा समझकर दुख छोड़ वह चंद्रमा को अर्घ देकर भोजन के लिए बैठी। पहले कोर में बाल निकला, दूसरे को, कोर में छी मरा पड़ा है। संयोग से वहां इंद्राणी आई और उन्हें देखकर विलाप करवा करते हुए वीरवती बोली कि हे माँ, ये किस अपराध का मुझे फल मिला। प्रार्थना करते हुए बोले कि मेरे पति को जिंदा कर दो। इंद्राणी ने कहा कि तुमने karwa Chauth व्रत बिना चंद्रोदय चंद्रमा के अर्घ है, अब तुम बारह माह के चौथ के व्रत वो karwa Chauth व्रत को श्रद्धा और भक्ति से विधि पूर्वक करो, तब तुम्हारा पति पुनः जीवित हो उठेगा। इंद्राणी के वचन सुन वीरवती ने विधि पूर्वक बारह माह के चौथ और karwa Chauth व्रत को बड़ी भक्ति भाव से किया और इन व्रतों के प्रभाव से उसका पति पुनः देवता सदृश जीवित हो उठा। उसी दिन से ये karwa Chauth मनाई जाती है और व्रत रखा जाता है।
थी जिसका एक लड़का और बहू थी। वह बहुत गरीब थी। वह अंधी बुढ़िया माई के नित्य दिन गणेश की पूजा किया करती थी। माई की पूजा से प्रसन्न होकर एक दिन गणेश जी भगवान ने उन्हें दर्शन दिए और बोले कि बुढ़िया भाई, तू रोज निस्वार्थ भाव से मेरी पूजा करती है, जो चाहे सो मांग ले। बुढ़िया बोली, हे हरता गणेश जी भगवान, मुझे तो मांगना नहीं आता, सो क्या मांगू। तब गणेश जी भगवान बोले कि माई तू, मैं कल आऊंगा, तू अपने बेटे से बहू से पूछ लेना, तब मांग लेना। तब बुढ़िया ने अपने बेटे बहू से पूछा तो बेटा बोला माँ धन मांग लेना, और बहू ने कहा कि माँ पोता मांग लेना। बुढ़िया ने सोचा कि बेटा बहू को अपने अपने मतलब की बातें कर रहे हैं, अतः उस बुढ़िया से व्यतीत हो जाए। तब बुढ़िया ने बेटे बहू तथा पड़ोसन की बात सुनकर सोचा जिससे बेटा बहू भी खुश हो जाए, मेरा भी भला हो जाए, वह मांग लूं। तब दूसरे दिन गणेश जी तब आए और बोले बुढ़िया माई मांग ले।
Karwa Chauth की कथा सुनने के बाद हमने गणेश जी की कथा भी सुनी और उसके बाद हमने की गणेश जी की आरती और इस तरीके से हमने पूजा की। और लास्ट में जो karwa Chauth की थाल होती है वो आपस में हमने लगभग सात बार इस तरीके से घुमाते हैं, घुमाई और कुछ और आरती की। तो, तो शाम की जो पूजा होती है, कथा होती है, वो सब हमने अच्छे से किया। और उसके बाद और लेडीज़ें आ गई थी, तो सबने मिलके काफ़ी इंजॉय किया, डांस किया। तो इस तरीके से शाम की पूजा हमारी अच्छे से हो गई थी। और उसके बाद घर आने के बाद मैंने फिर खाना बनाना शुरू किया, क्योंकि शाम को खाना बनाना था। तो मैं पहले बनाई थी पनीर बनाई थी। तो पनीर बनाने के लिए पहले मैंने सारी चीज़ें कट करके रख दी थी। पनीर बनाने के लिए जो मैं खड़े मसाले यूज़ कर रही हूँ, यहाँ पे मैंने लिया है जीरा, सौंफ, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च ये सब ले रखा है। उसको पहले मैंने जो तेल है उसमें मैं उसको फ्राई नहीं करूँगी, उसको सिर्फ हमको रोस्ट करना है। तो मैंने अच्छे से उसको रोस्ट कर लिया था। तो जैसे ही हल्के ये ब्राउन हो जाए तो इसको मैं निकाल लूँगी ठंडा होने के लिए। और ठंडा होने के बाद यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, इसको मैंने डाल दिया। जैसे तेल गर्म हो जाए, यहाँ पे मैंने खड़ा जो इसको कटिंग किया है लहसुन को और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे अदरक, तो दोनों को अच्छे से मैं भून लूँगी। तो जैसे ही जो लहसुन है हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए, ऊपर से अब हमने डाल देना है प्याज। और प्याज को भी हमें तब तक इसको पकाना है जब तक ये हल्के गोल्डन ब्राउन हो जाए। जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो जाए, ऊपर से मैंने डाल दिया टमाटर। और जैसे टमाटर डाले तो उसके बाद तुरंत हमने मसाले डाल देने हैं, जैसे नमक, हल्दी, धनिया पाउडर और यहाँ पे मैंने साथ में डाल दूँगी पनीर मसाला भी यहीं पे डाल दूँगी और इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जैसे हम इसमें मसाले डालते हैं तो जो टमाटर होते हैं वो अच्छे से गलना शुरू हो जाते हैं। तो जैसे टमाटर थोड़े से पक जाएं, इनको निकाल लेना है एक बर्तन में। तो इसको ठंडा कर देना है। ठंडा करने के बाद इसको मैं पीसूँगी। तो ठंडा हो गया था, ऊपर ही जो खड़े मसाले थे वो भी मैंने इसी में ही डाल दिए थे। अब इनको मिक्सी में अच्छे से पीस लेना है जब तक कि अच्छे से बिल्कुल पतला पेस्ट ना हो जाए। तो जैसे ही मिक्सी में पीस लिया था, उसके बाद अब हम इस मसाले को और अच्छे से पकाएंगे। तो सारा मसाला मैंने अच्छे से डाल दिया था और जो ये बर्तन में लगा था उसमें भी थोड़ा सा पानी मिक्स करके इसमें ऐड कर दिया। अब इसको अच्छे से पका लेंगे। तो इसमें ढक्कन लगा के इसको पका लेना है। और मटर को भी मैंने हल्का सा तेल में फ्राई भी कर दिया था पहले। और उसके बाद यहाँ पे जो मसाला है अच्छे से पक गया था। अब यहाँ पे मैंने पानी ऐड कर दिया है, जितना भी पानी आपको लगता है कि चाहिए उतना पानी डाल दीजिए। और उसके बाद यहाँ पे मैंने मटर डाल दिया और मटर भी इसके साथ अच्छे से पक जाएगा। और इसको अच्छे से बॉईल होने देना है, जैसे अच्छे से पक जाएगा। और उसके बाद ऊपर से मैंने यहाँ पे डाल दिया है मलाई डाल दी है, जो दूध की मलाई रहती है उसको अच्छे से मिक्स करके इसमें डाल दिया है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इसको अच्छे से उबाल लेना है लगभग दो से तीन मिनट। और ऊपर से अब हम डाल देंगे पनीर। तो आ, मलाई डाल के इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसको अब हमें एक से दो मिनट अच्छे से पका लेना है, जैसे उबाल आ जाए इसमें। और उसके बाद इसको हम बंद कर देंगे। और ऊपर से लास्ट में हमने डाल देना है कस्तूरी मेथी, इससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है पनीर का। तो इसमें भी फिर एक बॉयल और आने देना है। और उसके बाद यहाँ पे हाँ ऊपर से अब मैं डाल दूँगी यहाँ पे धनिया डाल दूँगी। तो गैस की फ्लेम फिर हमें बंद कर देनी है और ऊपर से एक ढक्कन इसमें बंद करके रख देना है। और दूसरी साइड यहाँ पे मैं बना रही थी पूरी। तो पूरी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आटे में नमक डाला है, थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डालेंगे। और यहाँ पे मैंने अजवाइन लिया है, अजवाइन से भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है पूरियों का। तो और ऊपर से मैंने डाल दिया यहाँ पे हल्दी। और इसका एक अच्छा सा डो बनाने, जैसे हम रोटी के लिए डो बनाते हैं उससे थोड़ा सा सख्त बनाना है इसको। और इसको रेस्ट करने के लिए एक टिफ़िन में मैंने इस तरीके से बंद करके रख लूँगी दस मिनट के लिए। तो इससे काफ़ी अच्छी पूरी बनेगी, फूली फूली सी।
और जब तक ये रेस्ट कर रहा है आटा, तब तक हमने यहाँ पे मैं बना रही हूँ रायता। तो यहाँ रायते में मैंने लिया है खीरा और यहाँ पे गाजर लिया हुआ है। तो यहाँ पे मैं जो गाजर था और खीरा था उसको अच्छे से छिलूँगी, जो बाहर का इसका छिक्कर है उसको निकाल लेना है और इसको हमें कद्दूकस नहीं करना है, इसको मैं चॉपर में चॉप करूँगी। तो इस हमें थोड़ा सा दरदरा रखना है इसको। तो सबसे पहले मैंने गाजर को कट कर लिया था, उसके बाद उसको चॉप कर लिया था, क्योंकि जो गाजर होता है थोड़ा सा हार्ड रहता है खीरे के मुकाबले। तो पहले मैंने जो गाजर था उसको अच्छे से चॉप कर लिया था, तो जिससे हल्का छोटा छोटे छोटे पीस हो जाए इसके। उसके बाद हमने इसमें ही जो खीरा है उसको भी छोटे छोटे पीस करके कट कर लेना है और इसको भी अच्छे से चॉप कर लेंगे। यहाँ पे आप प्याज डाल सकते हैं, मैं मिर्ची इसलिए नहीं डाली क्योंकि बच्चे हैं छोटे, तो इसलिए यहाँ पे सिर्फ ये ही डाला हुआ है मैंने, प्याज भी नहीं डाला है। और इसके बाद अब इसको दही में मिक्स कर लेंगे। और जो दही है ये मैंने घर पे ही बनाई हुई थी, तो काफ़ी अच्छी दही जमी हुई थी और बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है रायता। तो, तो पनीर के साथ तो रायता बहुत ही अच्छा लगता है। वैसे मैं काफ़ी सारी और डिशेस बनाने वाली थी, बट टाइम कम होने की वजह से सिर्फ मैंने पनीर रायता और रोटी या सॉरी पूरी ही बनाई यहाँ पे। और जो हमने चॉप किया हुआ था गाजर और खीरे को, उसको दही में डाल देना है। और ऊपर से यहाँ पे भुना हुआ जीरा मैंने पहले से रखा हुआ था उसको डाला। और यहाँ पे मैंने जो सादा नमक है वो ना डाल के यहाँ पे मैंने काला नमक डाला हुआ है। और यहाँ पे मैंने तवे में थोड़े से कड़ी पत्ता को अच्छे से भून लिया था और यहाँ पे इसको अच्छे से मैश करके इसमें रायते में डाल दूँगी। तो इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इस रायते का। और इसको बंद करके साइड में रख लूँगी। अब बनाऊँगी पूरी। तो आ, मैंने पहले सारा खाना वगैरह बना दिया था, उसके बाद मैं रेडी हुई Karva Chauth की जो शाम की पूजा रहती है, रात की पूजा, तो सारा खाना मेरा बन के रेडी हो गया था। यहाँ पे पनीर बन गया था, पूरी भी बन गई थी और साथ में रायता। तो आज हमारे कोई गेस्ट आने वाले थे, उनके भी मैंने डिनर यहीं पे बनाया हुआ है। और मीठे में मैं कुछ नहीं बना पाई क्योंकि टाइम भी नहीं था और मिठाइयाँ थी मीठे में। तो यहाँ पे मैंने अपनी Karva Chauth की पूजा कर ली थी चांद आने से पहले की। उसके बाद यहाँ पे मैंने तिलक कर दिया था और यहाँ पे मैंने मंदिर में यहाँ पे सारे फ्रूट्स, मिठाई वगैरह रख दी थी और साथ में श्रृंगार का सामान रख दिया था और अच्छे से मेरी आरती हो गई थी। उसके बाद मैंने ये थाली भी अपनी रेडी कर दी थी चंद्रमा की पूजा करने के लिए। वैसे इस Karva Chauth मेरे हस्बैंड साथ में नहीं थे, तो हाँ, अकेले ही हमने सेलिब्रेट किया। और ये था मेरा लुक, मैंने रेड कलर की बनारसी साड़ी पहनी हुई थी। तो अब चलते हैं पूजा के लिए। तो वो पार्ट में शूट नहीं कर पाई क्योंकि छत में काफ़ी अंधेरा था। तो Karva Chauth का व्रत मैंने कुछ इस तरीके से सेलिब्रेट किया और अच्छे से पूजा करने के बाद हमने डिनर किया और मेरी एक फ्रेंड थी वो भी आए थे, साथ में डिनर किया। और उसके बाद जो मेरे फ्रेंड्स थे हम लोगों ने साथ में घर पे ही फिर फ़ोटो शूट वगैरह की। तो इस तरीके से सेलिब्रेट किया मैंने अपने Karva Chauth का व्रत। I hope आपको पसंद आया होगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक till then take care and bye bye.